हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव स्वागत करता हूं अपने YouTube channel coin hub India में। जैसे कि दोस्तों आपने आज थंबनेल देखा होगा, आज हम कॉमनेटिव कॉइन जितने भी आए थे अपने पाँच रुपए के उन्नीस सौ पिचासी से 2018 तक के सारे कॉइन एक ही वीडियो में कवर करने वाला हूं मैं। उससे पहले कि दोस्तों आप मैं वीडियो स्टार्ट करूं, आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, जो मेरी वीडियो मिले आपको सबसे पहले। ठीक है दोस्तों, अब मैं आपको ये दो बातें और बताना चाहता हूँ इसमें। पहली बात दोस्तों, मैं इसमें आपको बीच बीच में जितने भी ये चौंसठ कॉइन है, सिक्सटी फोर कॉइन मैं कवर कर रहा हूँ, बीच बीच में आपको मैं बताता रहूँगा कि मैं कौन सा कॉइन ख़रीदने के लिए इंटरेस्टेड हूँ इसमें। आप मेरे को बार बार हर एक कॉइन की पिक ना भेजना, जो सा मैं बताऊँगा ये मैं ख़रीदूँगा, आप उसकी पिक मेरे को भेजिए। ठीक है दोस्तों, क्योंकि मेरे को बहुत सारे लोग, मैं मना करता हूँ कॉल ना मत, कॉल मत करना, फिर भी कॉल कर रहे हैं। आप मैसेज करिए व्हाट्सएप पे, कुछ रेयरिटी होगी मैं खुद कॉल करूँगा आप लोगों को। प्लीज़ हाथ जोड़ कर रिक्वेस्ट है, आप कॉल ना कीजिए, क्योंकि मेरे को कम से कम दस हज़ार से ज़्यादा कॉल मैसेज आ रखे हैं, मैं उनका रिप्लाई भी नहीं कर पाता। किसी किसी का मैं रिप्लाई कर पाता हूँ, किसी का नहीं कर पाता। तो दोस्तों देखो टाइम नहीं मिलता, दस हज़ार मैसेज बहुत होते हैं आना। ठीक है दोस्तों, अब मैं वीडियो आपके सामने स्टार्ट कर रहा हूँ, आप ठीक से देखिए, बिल्कुल जेन्युइन वैल्यू वही है कॉइन की जो मैं बता रहा हूँ अभी इस टाइम की, और आगे भी उनकी कोई बढ़ने की उम्मीद नहीं है। तो मैं आपसे बताऊँगा कि इस कॉइन को आप निकाल दो, अपने पैसे खुलाओ। ठीक है दोस्तों, अब देखना मैं आपको कैसे बताने वाला हूँ, वीडियो स्टार्ट कर रहा हूँ आगे। ठीक है दोस्तों, अब वीडियो स्टार्ट हो रही है, तो प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहना। ये वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर होगी, मगर आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा दिलाने वाली है ये वीडियो, तो ज़रा से भी आप स्किप ना करना, क्योंकि मैं एक मिनट से भी कम में एक कॉइन कवर करने वाला हूँ इसमें। ये देखिए दोस्तों, ये मेरा स्मारक सिक्कों का मेरा भी कलेक्शन है। जो जो रेयर होते हैं मैं उनको रख लेता हूँ, रेयर मिंट से होते हैं कॉइन रेयर। ये देखिए, ठीक है, मैं ये आपको दिखा रहा हूँ कि कौन कौन से कॉइन रेयर होते हैं। तो मैं अगले अगली वीडियो आने वाली में मैं उसमें एरर कैटेगरी की बात करूँगा, मगर इसमें सिर्फ और सिर्फ मैं स्मारक सिक्कों की बात करने वाला हूँ, वो भी फाइव रुपीज़ के, जो 2018 से दो हज़ार पिचासी तक के बीच के है, सारे सिक्के कवर करने वाला हूँ एक ही वीडियो में। तो दोस्तों ठीक है, मैं शुरू कर रहा हूँ, देखिए।
ये देखिए दोस्तों, पहला कॉइन उन्नीस सौ पिचासी का, इंदिरा गांधी का। ये हैदराबाद और बॉम्बे मिंट में आया था। दोनों ही नॉर्मल कैटेगरी में आते हैं। अगर यूएनसी कंडीशन में है आपका कॉइन तो ये पचास रुपये से ज़्यादा का कॉइन नहीं है। तो सबसे ज़्यादा फेसबुक पे इस पर फ्रॉड हो रहा है, तो आप थोड़ा ध्यान रखिए। इसकी वैल्यू सिर्फ़ और सिर्फ पचास रुपये है। कोई भी आपको गलत तरीके से कुछ भी वैल्यू बताता है, आप पहले पैसे कभी ना दें, उससे पैसे खुद लें। और मैं आने वाली अपनी वीडियो में आपको बताऊंगा कॉइन एग्जीबिशन कहाँ कहाँ लगने वाली है, क्योंकि कोरोना वायरस के चक्कर में दोबारा कॉइन एग्जीबिशन सारी कैंसिल हो चुकी है। ठीक है दोस्तों, अब हम चलते हैं नाइनटीन एट्टी नाइन नेहरू जी के कॉइन पे। ये देखिए दोस्तों, ये नेहरू जी का कॉइन है नाइनटीन एट्टी नाइन, कॉपर निकल में आया था बॉम्बे और हैदराबाद मिंट में। तो दोनों ही कॉमन कैटेगरी में आते हैं कॉइन। इनकी वैल्यू चल रही है तीस रुपये से पचास रुपये। नेक्स्ट कॉइन देखते हैं। देखिए दोस्तों, वर्ल्ड ऑफ वर्क पे आया था ये I L O. ठीक है दोस्तों, इसकी वैल्यू चल रही है हैदराबाद मिंट में आपके पास ये कॉइन है, और बॉम्बे मिंट मार्क और Noida mint mark same value है पचास रुपये से डेढ़ सौ रुपये। आगे इसकी वैल्यू बढ़ने वाली है, तो आप अपने पास रखिए। ये देखिए दोस्तों, ये नेक्स्ट कॉइन है। ये आए थे दोनों बॉम्बे और नोएडा मिंट में, दोनों ही की सेम वैल्यू है डेढ़ सौ से तीन सौ रुपये के बीच में। इसकी वैल्यू अभी बढ़े जा रही है। ये कॉपर निकल में है, नौ ग्राम वेट में है। ये जितने भी कॉइन है अभी मैं जो भी दिखा रहा हूँ, तो आप इनको अभी रखिए अपने पास, इनकी वैल्यू बढ़ेगी। ये पचासवीं एनिवर्सरी पे आए थे यूनाइटेड स्टेशन नेशन की। तो अब नेक्स्ट कॉइन दिखा रहा हूँ आपको मैं। ये देखिए दोस्तों, ये एफ ए ओ वाले कॉइन है, खाद्य कृषि वाले। तो इनकी वैल्यू चल रही है बीस रुपये से पचास रुपये। हाँ दोस्तों, अभी इसकी वैल्यू थोड़ी कम है, इतनी है वैल्यू, तो आप थोड़ा ध्यान दीजिए, आपको कोई फेक कोई कॉइन आपको बेच ना दे। अभी कम ही है इसकी वैल्यू। नेक्स्ट वन की बात करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये उन्नीस सौ पचानवे में कॉइन आया था, बॉम्बे और नोएडा मिंट में आए थे दोनों कॉइन। इसकी बॉम्बे की वैल्यू चल रही है सौ रुपये से तीन सौ रुपये और नोएडा मिंट की चल रही है दो सौ से पाँच सौ रुपये। दोस्तों ये कॉइन आपके पास है तो मैं ख़रीदने में इंटरेस्टेड हूँ, आप मुझे इसकी पिक भेजिए, मैं आपसे बाय कर लूँगा। ये देखिए दोस्तों, ये उन्नीस सौ छियानवे में आए थे मदर हेल्थ चाइल्ड पे, तो इनकी वैल्यू चल रही है इस टाइम। दोस्तों ये तीन मिनट में आए थे, बॉम्बे, हैदराबाद, नोएडा। इसमें सिर्फ और सिर्फ नोएडा मिंट का ही जो है स्केयर कैटेगरी में है कॉइन इस टाइम सौ रुपये से तीन सौ रुपये। बाकी दोनों के दोनों मिनट के चल रहे हैं पच्चीस से पचास रुपये वैल्यू। ठीक है दोस्तों, इसको ठीक से देख लीजिए दोस्तों, क्योंकि पाँच रुपये का सबसे महंगे कॉइन में इसकी गिनती ज़रूर होती है। कांग्रेस का है, सेकंड कांग्रेस का है ये, मैं आपको एक मिनट बता रहा हूँ इसकी वैल्यू। दस हज़ार रुपये से बाईस हज़ार रुपये के बीच में है इसकी वैल्यू। कैलकाटा मिंट में है, नौ ग्राम का है ये, कॉपर निकल में आया था। तो ये एक्सीलेंट रेयर कैटेगरी में आता है ये कॉइन। आप ठीक से देख लीजिए कि आपके पास है तो आप बेचना चाहते हो तो मैं ले लूँगा। ठीक है दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं। ये देखिए दोस्तों, नाइन नंबर पे अपना कॉइन है ये, महावीर जी का। तो ये बॉम्बे और नोएडा मिंट में आए थे, दोनों ही नॉर्मल कैटेगरी के हैं। इनकी वैल्यू चल रही है पच्चीस रुपये से पचास रुपये के बीच में। ठीक है दोस्तों, दोनों ही नॉर्मल कैटेगरी के कॉइन है ये, दो हज़ार एक में बने थे। अब दसवां कॉइन अपना कौन सा है देखते हैं। दसवें नंबर पे है दादा भाई नारोनजी का कॉइन। ठीक है दोस्तों, देख लीजिए आप एक बार ठीक से, ये 2003 में आए थे। ये तीन मिनट में आए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, तीनों ही मिनट सामान्य मिनट है। इनकी पच्चीस रुपये से पचास रुपये तीनों ही मिनट की सेम वैल्यू चल रही है, इससे ज़्यादा वैल्यू नहीं है। ठीक है दोस्तों, अब ग्यारहवें नंबर पे चलते हैं। ग्यारहवें नंबर पे अपना कॉइन है के कामराज का, जो 2004 में आया था। इसमें जो बॉम्बे मिंट है वो पचास रुपये से सौ रुपये है, जो नोएडा मिंट है वो सत्तर रुपये है। ठीक है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, कॉपर निकल में है अभी ये कॉइन। अब बारहवें नंबर के कॉइन की बात करें, ये देखिए दोस्तों, ये लाल बहादुर शास्त्री जी के कॉइन आए थे। ये थोड़ा स्केयर कैटेगरी में है, सौ रुपये से तीन सौ रुपये इनकी वैल्यू चल रही है। और दोस्तों ध्यान रखना, ये फर्स्ट स्ट्राइक है जो कॉपर निकल में है। अभी इसमें स्टील वाले कॉइन भी दिखा रहा हूँ मैं आपको। नेक्स्ट कॉइन स्टील स्टील में है, उसकी वैल्यू क्या चल रही है जान लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये स्टील में है, जवाहरलाल नेहरू जी का ये सेम कॉइन, इसकी वैल्यू चल रही है पंद्रह रुपये से तीस रुपये। ये सेकंड स्ट्राइक में आता है ये कॉइन, दो हज़ार चार के ही हैं दोनों। अब हम चौदह नंबर कॉइन को पकड़ते हैं, कौन सा है कॉइन वो। ये देखिए दोस्तों, ये डांडी मार्च पे गांधी के कॉइन आए थे, गांधी जी के। तो इनकी जो वैल्यू चल रही है इस टाइम दोस्तों ध्यान रखना, इसमें भी दो स्ट्राइक में आए हैं, एक कॉपर निकल में है और एक स्टील में है। तो जो कॉपर निकल वाला है वो नौ ग्राम वेट में है, बॉम्बे का, बॉम्बे मिंट मार्क होगा। और रेयर कैटेगरी में आता है ये कॉइन, दो हज़ार रुपये से चार हज़ार रुपये है इसकी वैल्यू। आपको बेचना है तो मैं इसमें लेने में इंटरेस्टेड हूँ, मुझे बता देना आप, कमेंट में बताना ज़रूर, आपके पास ये कॉइन है तो मैं ले लूँगा आपसे।
और दोस्तों इसमें अब नेक्स्ट कॉइन दिखा रहा हूँ मैं आपको। ये देखिए दोस्तों, ये स्टील में आए थे। ये इनकी मेटल की बात करें तो स्टील है और 2005 में ही आए हैं। इसकी वैल्यू की बात करें तो पच्चीस रुपये से डेढ़ सौ रुपये तक है इसकी वैल्यू। यूएनसी कंडीशन में है तो डेढ़ सौ रुपये। ठीक है दोस्तों, अब 2006 का कॉइन कवर कर रहे हैं हम। ये देखिए दोस्तों, 16 नंबर पे जगत गुरु जी का कॉइन है जो स्केयर कैटेगरी में है, सौ रुपये से तीन सौ रुपये वैल्यू है। इसमें भी दो आए थे, कॉपर निकल और स्टील। कॉपर निकल की वैल्यू आपको बता दी मैंने, सौ रुपये से तीन सौ रुपये स्केयर कैटेगरी में है। अब मैं स्टील की वैल्यू आपको बता रहा हूँ, देखिए। ये देखिए दोस्तों, ये स्टील में है। इसकी वेट की बात करें तो छः ग्राम में है और नॉर्मल कैटेगरी में कॉइन आता है ये, पंद्रह रुपये से तीस रुपये वैल्यू है। ठीक है दोस्तों, अब दो हज़ार छः का एक और कॉइन मैं कवर कर रहा हूँ, देखिए। देखिए दोस्तों, अट्ठारह नंबर पे महात्मा बसवेश्वर जी के कॉइन है, कॉपर निकल में है तो आपके पास स्केयर कैटेगरी में है ये, डेढ़ सौ रुपये से तीन सौ रुपये इसकी वैल्यू इस टाइम चल रही है। अब इसी में एक स्टील में भी कॉइन आया था, उसको भी देख लो आप। ये देखिए दोस्तों, ये स्टील में है, छः ग्राम वेट में, ये नॉर्मल कैटेगरी में है, पंद्रह रुपये से तीस रुपये इसकी वैल्यू चल रही है। ये भी दो हज़ार छः में ही आया है। अब दो हज़ार छः में ही एक और भी आया था एस बी आई का, वो भी दिखा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये एस बी आई का है, दो हज़ार छः में आया था कोलकाता और हैदराबाद मिंट की तरफ से। ये भी नॉर्मल कैटेगरी में है, छः ग्राम वेट में, पंद्रह रुपये से तीस रुपये इसकी वैल्यू चल रही है इस टाइम। ये देखिए दोस्तों, पाँच रुपये का ओ एन जी सी का दो हज़ार छः में आया था ये कॉइन, कोलकाता और हैदराबाद मिंट की तरफ से। स्टील में है, छः ग्राम वेट में, नॉर्मल कैटेगरी में आता है, पंद्रह रुपये से छः रुपये, पंद्रह रुपये से पचास रुपये दोनों कॉइन की वैल्यू है। ठीक है दोस्तों, अब दो हज़ार सात में हम आगे चल रहे हैं, जो बाईसवां कॉइन है बता रहा हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, ये रेयर कैटेगरी में कॉइन है। आप इसमें ठीक से देख रहे होगे, इसमें जो ये तिलक जी, तिलक जी लिखा है ना दोस्तों, इससे इसकी वैल्यू बढ़ गई है, क्योंकि ये डिस्ट्रॉय कर दिए थे कॉइन, वापस मंगा लिए थे, जो बच गए थे उनकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है इस टाइम। तीन हज़ार रुपये से पैंतालीस सौ रुपये के बीच में चल रही है। नौ ग्राम वेट में आए थे दोस्तों, ये दो हज़ार सात का है, बॉम्बे मिंट मार्क की तरफ से। ठीक से मैं आपको क्लोज से दिखा रहा हूँ, तिलक जी। ठीक है दोस्तों, ये कॉइन आपके पास है तो तीन हज़ार रुपये से पैंतालीस सौ रुपये के बीच में इसकी वैल्यू है। आप बेचना चाहते हो मुझे आप संपर्क कर सकते हो, मैं ख़रीद लूँगा ये कॉइन, में इंटरेस्टेड हूँ मैं।
दोस्तों, तिलक जी के तीन स्ट्राइक में कॉइन जारी हुए थे। अब देखिए, ये जो है तिलक जी का कॉइन, इसमें जी हटा दिया है। ये दोबारा से निकाले थे गवर्नमेंट ने, तो इसमें जी हट गया है, मगर ये भी स्केयर कैटेगरी में है। ढाई सौ रुपये से पाँच सौ रुपये वैल्यू चल रही है। ठीक है दोस्तों, ये भी 2007 का ही है, बॉम्बे मिंट मार्क का, कॉपर निकल में ही है, सेम नौ ग्राम वेट में। अब मैं आपको नेक्स्ट कॉइन दिखा रहा हूँ 2007 का ही, तिलक जी का ही तीसरी स्ट्राइक। ये देखिए दोस्तों, बाल गंगाधर तिलक जी का ये तीसरा कॉइन है। इसमें जी नहीं लगा हुआ, जी हटा दिया गया है। ये छः ग्राम वेट में आया था। इसकी वैल्यू की बात करें तो डेढ़ सौ रुपये से तीन सौ रुपये के बीच में चल रही है इस टाइम। ठीक है दोस्तों, अब 2007 का ही एक और कॉइन बता रहा हूँ मैं आपको। ये देखिए दोस्तों, खादी एंड विलेज पे गांधी जी का कॉइन है ये। रेयर कैटेगरी में है दोस्तों ये कॉइन, थोड़ा ध्यान से आप देख लीजिए इसको। कॉपर निकल है, वेट की बात करें तो नौ ग्राम, बॉम्बे मिंट की तरफ से जारी हुए थे 2007 में। और इसकी वैल्यू चल रही है तीन हज़ार रुपये से लेके पाँच हज़ार रुपये तक। आपके पास है तो दोस्तों मेरे को बताना, मैं इंटरेस्टेड हूँ उसको भी ख़रीदने में। ये देखिए दोस्तों, ये स्टील में आ गया, सेम वही कॉइन है, खादी एंड विलेज वाला, बस वो कॉपर निकल में है नौ ग्राम में और ये छः ग्राम में है स्टील में। तो इसकी वैल्यू चल रही है इस टाइम सौ रुपये से तीन सौ रुपये के बीच में। ठीक है दोस्तों, अब 2007 में ही नेक्स्ट कॉइन दिखा रहा हूँ कौन सा आया था। ये देख लीजिए दोस्तों, रेयर कैटेगरी में आता है ये, कॉपर निकल का कॉइन है नौ ग्राम वेट में, जो 2007 में जारी हुए थे, झांसी और जफर वाले जो वॉर हुई थी इनके बीच में। तो ये रेयर, रेयर कैटेगरी में है, इसकी वैल्यू चल रही है दो हज़ार रुपये से तीन हज़ार रुपये के बीच में। आपके पास है तो इंटरेस्टेड हो आप बेचने में तो मेरे को आप संपर्क कर सकते हो। इसी में ही स्टील में भी आया था, नेक्स्ट कॉइन दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, ये स्टील में है, छः ग्राम वेट में है, ये स्केयर कैटेगरी में आता है और इसकी वैल्यू जो चल रही है सौ रुपये से दो सौ रुपये के बीच में। ठीक है दोस्तों, उसकी चल रही है दो हज़ार से तीन हज़ार, इसकी चल रही है सौ से दो सौ, इसके बीच में। अब दोस्तों 2009 से निकल ब्रास के कॉइन शुरू कर रहा हूँ मैं। इसमें भी रेयर कैटेगरी में कॉइन है, तो आप ठीक से देखिएगा, उनकी भी वैल्यू बहुत ज़्यादा है, आपकी जेब में आते हैं, आपको पता भी नहीं लगता, आप दूसरों को दे देते हो। ठीक है दोस्तों, ध्यान से देखना मैं कौन से कॉइन की बात कर रहा हूँ। अल्फोंसा जी के कॉइन है ये, इसमें ये तीन मिनट में जारी होते हैं, बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद। इसमें से जो कैलकाटा मिंट का है वो स्केयर कैटेगरी में है, पचास रुपये से डेढ़ सौ रुपये इसकी वैल्यू है। आगे बढ़ेगी इसकी वैल्यू तो आप इसको बेचने की जल्दबाजी ना करना। अब 2009 में ही नेक्स्ट कॉइन दिखा रहा हूँ मैं आपको, जो तीस नंबर पे कॉइन है। ये देखिए दोस्तों, ये अन्ना दुरई जी के कॉइन है। नॉर्मल कैटेगरी में आते हैं ये कॉइन। इनकी वैल्यू चल रही है पाँच रुपये से दस रुपये के बीच में। ठीक है दोस्तों, अब 2009 का ये नेक्स्ट कॉइन दिखा रहा हूँ आपको मैं। देखिए दोस्तों, ये 2009 का है, राष्ट्रमंडल खेल पे, कॉमनवेल्थ के गेम पे। तो इसकी वैल्यू चल रही है पाँच रुपये से दस रुपये के बीच में। कॉमन कैटेगरी में आते हैं ये कॉइन। अब मैं आपको नेक्स्ट कॉइन दिखा रहा हूँ, राजेंद्र राजेंद्र प्रसाद जी का। ये देखिए दोस्तों, इनकी भी कोई वैल्यू नहीं है, पाँच रुपये से दस रुपये के बीच में। ठीक है दोस्तों, छः ग्राम वेट में है, निकल ब्रास में। अब नेक्स्ट कॉइन दिखा रहा हूँ मैं आपको। ये देखिए दोस्तों, ये मदर टेरेसा के कॉइन आए थे 2010 में, चार मिनट में जारी होते, चारों की नॉर्मल कैटेगरी में है, पाँच रुपये से दस रुपये वैल्यू चल रही है इस टाइम। तो आप इन जो आपको मैं बता रहा हूँ ये नॉर्मल कैटेगरी के है, तो आप इनको स्टॉक में ना रखना, इनके आगे भी कोई वैल्यू नहीं बढ़ेगी। आप इनको चला दो, अपने पैसे खुलाओ दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये थर्टी थ्री नंबर पे है बैंक ऑफ India का कॉइन, ये भी नॉर्मल कैटेगरी में है, पाँच रुपये से दस रुपये। ठीक है दोस्तों, यही इसकी वैल्यू है इस टाइम, बता रहा हूँ मैं आपको, सही सही है ये, बिल्कुल सटीक वैल्यू बता रहा हूँ इस टाइम की जो चल रही है। तो आपके पास ये भी रखें तो आप इसको भी चलाओ। अब नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं थर्टी फोर नंबर पे। ये देखिए दोस्तों, ये चिदम्बरम जी का कॉइन है, जो इसमें बॉम्बे मिंट मार्क में आया था। सिर्फ बॉम्बे मिंट मार्क वाली जो है वो रेयर कैटेगरी में है, जिसकी वैल्यू चल रही है पंद्रह पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये के बीच में। ठीक है दोस्तों, ठीक से सुन लिया, पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये के बीच में है इसकी कॉइन की वैल्यू, जो बॉम्बे मिंट मार्क है। बाकी सब नॉर्मल कैटेगरी के हैं, पाँच से दस रुपये। ठीक है दोस्तों, सही से समझ गए आप। अब नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं 2010 का ही। ये देखिए दोस्तों, हज़ार साल पूरे होने के बृहदेश्वर मंदिर टेंपल के ऊपर कॉइन आए थे। ये स्केयर कैटेगरी में है, तो आप इनको रखो, इनकी वैल्यू बढ़ेगी। ठीक है दोस्तों, स्केयर कैटेगरी में है, कैलकाटा मिंट वाले ही रखना, बाकी सब नॉर्मल है। बीस रुपये से पचास रुपये इस टाइम वैल्यू चल रही है इसकी, कैलकाटा मिंट की। ये देखिए दोस्तों, Delhi दो हज़ार दस के कॉमनवेल्थ खेल के ऊपर आए थे ये कॉइन, तो इसमें भी कैलकाटा मिंट ही रेयर कैटेगरी में आती है। इस टाइम की वैल्यू चल रही है बीस रुपये से पचास रुपये। अगर आपके पास ये कॉइन कैलकाटा मिंट में है तो आप इनको रखो, आगे वैल्यू इनकी बढ़ेगी। नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं। इसमें भी दोस्तों कैलकाटा मिंट में चाणक्य जी का कॉइन है ये, जो 2010 में आया था। इसमें भी कैलकाटा मिंट ही रेयर कैटेगरी में आ रही है, जिसकी वैल्यू चल रही है इस टाइम तो बीस रुपये से पचास रुपये चल रही है, मगर आगे इसकी भी वैल्यू बढ़ेगी।
ठीक है दोस्तों, आपके पास है तो आप रखिए इनको। ये देखिए दोस्तों, ये थर्टी एट नंबर पे है। सौ साल पूरे होने के सिविल एविएशन के ऊपर आए थे ये। इसमें भी स्केयर कैटेगरी में जो चल रही है वो कैलकाटा मिंट में ही है। बीस रुपये से पचास रुपये वैल्यू है। इसकी भी आगे वैल्यू बढ़ेगी दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं। रविंद्रनाथ टैगोर जी का कॉइन आया था, जिसकी वैल्यू चल रही है कैलकाटा मिंट में स्केयर कैटेगरी में है बीस रुपये से पचास रुपये। ठीक है दोस्तों, ये भी 2011 में कॉइन आया था। अब नेक्स्ट कॉइन की बात करता हूँ 2011 के। देखिए दोस्तों, ये चालीसवें नंबर पे कॉइन है मेडिकल काउंसिल्स का। तो ये भी नॉर्मल कैटेगरी में है, किसी भी मिनट में आपके पास है तो ये नॉर्मल है। आप इन, आपने इनको रखा हुआ है तो चला दो कि आगे भी भविष्य में इनकी कोई वैल्यू बढ़ेगी नहीं। मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ, जिसकी वैल्यू बढ़ेगी उसको आपको रखने को बोल रहा हूँ और जिसकी वैल्यू है वो बता भी रहा हूँ कि ये रेयर कैटेगरी में है और ये नॉर्मल कैटेगरी में है, ये भी बता रहा हूँ। आप आगे इसकी वैल्यू नहीं बढ़ेगी। आपके पास ज़्यादा तादाद में सिक्के रखे हैं तो आप उनको चलाइए, भविष्य में कुछ नहीं होगा इन सिक्कों का भी। अब नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं, फोर्टी वन नंबर पे कौन सा कॉइन है। ये देखिए दोस्तों, ये नेक्स्ट कॉइन है ऑडिटर जनरल के ऊपर। तो ये किसी भी मिनट में आपके पास है तो इसकी पाँच ही रुपये वैल्यू है। आपके पास ये भी कॉइन रखे हैं स्मारक सिक्के, मैं आपको आज सारे दिखा रहा हूँ, जिनकी कोई भी वैल्यू है या नहीं है पता लग जाएगी आपको इसी वीडियो में। तो इसको भी आप चलाइए, आपके पास रखा है तो कोई वैल्यू नहीं बढ़ेगी आगे भी इसकी। देखिए दोस्तों, ये भारत की संसद के ऊपर जारी हुए थे साठ साल पूरे होने पे। तो ये भी नॉर्मल कैटेगरी में है दोस्तों, पाँच से दस रुपये इसकी भी वैल्यू चल रही है। आपके पास रखें तो चलाइए इसको भी, इसकी भी सारी मिंट सामान्य मिंट है, कोई वैल्यू नहीं है उनकी, नॉर्मल कैटेगरी में आते हैं। अब नेक्स्ट वन की बात करते हैं, फोर्टी थ्री नंबर पे भगत सिंह जी का कॉइन आ रहा है। देखिए, ये देखिए दोस्तों, भगत सिंह जी का कॉइन है, स्टील में आया था, छः ग्राम वेट में, जो हैदराबाद मिंट की तरफ से जारी हुए थे। इनकी वैल्यू चल रही है इस टाइम पंद्रह रुपये से तीस रुपये वैल्यू है, इससे ज़्यादा वैल्यू इस टाइम नहीं है, मगर आगे वैल्यू बढ़ने के पूरे आसार है। तो आपके पास है तो आप रखिए इसको अभी संभाल के, आगे वैल्यू बढ़ेगी। तो दोस्तों, मैं आपसे वीडियो के बीच में एक बात कहना चाहता हूँ। आप मेरे चैनल पे दोस्तों नए हो, पहली बार आपने विज़िट किया है तो आप प्लीज़ मेरे को सपोर्ट करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आई नोटिफिकेशन को ऑन कर दो। सब्सक्राइब का बटन आपको दोस्तों नीचे ही दिख रहा होगा लाल रंग का, उस पर आप क्लिक करके ज्वाइन हो जाओ चैनल में, क्योंकि आपको मेरे चैनल पे बहुत जल्दी इंफॉर्मेशन मिलती है। और हर कॉइन के ऊपर, हर तरीके के कॉइन के ऊपर, India में जो भी कॉइन आते हैं, मुग़ल के, East India के, सबके मैं इसी में वैल्यू आपको बताता रहता हूँ। हर तीसरे दिन मेरी वीडियो आती है, तो प्लीज़ आप वीडियो देखिए, उससे आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है।
आपको मैं नेक्स्ट कॉइन एग्जीबिशन जहाँ पे होगी वो भी बताऊँगा, तो आप ठीक से मेरी वीडियो आप देख लीजिए, सारी इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो में ही मिल जाएगी, मुझसे पूछने की भी ज़रूरत नहीं है आपको। ठीक है दोस्तों, अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कॉइन दिखा रहा हूँ मैं आपको। देखिए दोस्तों, इस पे पोर्टल बना हुआ है कोलकाता मिंट का। तो ये साठ साल पूरे हो गए थे कोलकाता मिंट बने हुए, तो ये उसके ऊपर जारी हुए थे कॉइन। ये सारी मिंट में जितने भी मिंट आई थी, चारों मिंट में सामान्य कैटेगरी के कॉइन है। इनकी वैल्यू चल रही है पाँच रुपये से दस रुपये के बीच में। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं। ये देखिए दोस्तों, अपना फोर्टी फाइव नंबर पे मोतीलाल नेहरू जी के कॉइन है। ये दो हज़ार बारह में आए थे, चार मिनट की तरफ से ढाले गए थे ये कॉइन। जो सारे ही कॉइन नॉर्मल कैटेगरी में आते हैं, इनकी वैल्यू चल रही है पाँच रुपये से दस रुपये के बीच में। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं। फोर्टी सिक्स नंबर पे कौन सा कॉइन है? ये देखिए दोस्तों, नेक्स्ट कॉइन है अपना कोका मूवमेंट पे। तो इसकी ये भी चार मिनट में आया था दो हज़ार बारह में। तो इसकी सभी मिनट की सेम वैल्यू है पाँच रुपये से दस रुपये के बीच में। आपके पास रखे हैं तो दोस्तों इनको भी खुला लो आप, चलाओ आप, क्योंकि आगे भी भविष्य में कोई वैल्यू इनकी नहीं बढ़ने वाली। क्योंकि दोस्तों वैल्यू क्यों नहीं बढ़ने वाली, इसका एक ही रीज़न है कि इनकी ढलाई कम से कम कम से कम करोड़ों, सौ करोड़ से भी ज़्यादा सिक्के ये छपे हैं, इसीलिए इनकी वैल्यू नहीं बढ़ेगी। वैल्यू दोस्तों उन्हीं की बढ़ती हैं जो मिंट में, जैसे चार मिनट है तो चार मिनट में से जैसे नोएडा मिंट ने कम काम करा है, हज़ार सिक्के छापे हैं, तो नोएडा मिंट की वैल्यू बढ़ जाती है। इस तरीके से वैल्यू कॉइन की बढ़ती है। अदर अलग अलग रीज़न होते हैं, जैसे कोई गलत नाम छाप दिया तो वापस सिक्के कर लिए तो उनकी वैल्यू बढ़ जाती है जो छप गए गलत। ठीक है दोस्तों, मैं आगे नेक्स्ट कॉइन की बात करता हूँ आपसे। ये देखिए दोस्तों, अपने भारत में दो हज़ार बारह में मदन मोहन जी के कॉइन आए थे, तो ये फोर्टी सेवन नंबर पे कॉइन है अपना। तो ये भी कॉइन की सारी मिंट की सेम वैल्यू है दस रुपये से पाँच रुपये से दस रुपये के बीच में। ठीक है दोस्तों, सारे ही कॉइन की सारी मिंट की सेम वैल्यू है दो हज़ार बारह वालों की पाँच से दस रुपये के बीच में। नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं फोर्टी एट नंबर पे। ये देख लीजिए दोस्तों, नेक्स्ट कॉइन सबसे ज़्यादा जो चर्चा में रहता है, माता वैष्णो देवी का सिक्का है मेरे पास, मेरे को चाहिए पाँच लाख। ठीक है दोस्तों, ऐसे ऐसे करके कमेंट डले रहते हैं फेसबुक पे, तो ये सब फ्रॉड है। इस सिक्के की वैल्यू जो चल रही है वो चारों ही मिनट में सेम वैल्यू है, तीन मिनट में, सॉरी ये तीन मिनट में जारी होते हैं, तीनों में सेम वैल्यू है पाँच रुपये। इससे ज़्यादा की कोई वैल्यू नहीं है दोस्तों इस सिक्के की। सब आपको पागल बनाते हैं, ठगते हैं, तो थोड़ा सावधान रहिए। आपके पास भी दिमाग है तो यूज़ करिए, क्योंकि ये करोड़ों की तादाद में सिक्के छपे हैं, हर एक के जेब में, घर में, सब में है। सभी करोड़पति बन जाएंगे दोस्तों ऐसे तो। तो आप ऐसे किसी भी चक्कर में फंसे ना, ठीक है ना। पाँच रुपये वैल्यू है इसकी। नेक्स्ट वन की बात करते हैं अपने।
नेक्स्ट कॉइन है स्वामी विवेकानंद जी का दोस्तों। ये भी चार मिनट में ढलाई हुई थी, 2013 में कॉइन आए थे, जो सारे ही मिंट की सेम वैल्यू है पाँच रुपये से दस रुपये के बीच में। ठीक है दोस्तों, ये जितने भी सिक्के बता रहा हूँ पाँच से दस के बीच में आप इनको चलाइए, इनकी कोई वैल्यू आगे तक नहीं बढ़ेगी। नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं। देख लीजिए दोस्तों, नेक्स्ट कॉइन है आचार्य तुलसी जी का, जो चार मिनट में ढलाई हुई थी। सारी मिंट सामान्य मिंट है, पाँच रुपये से दस रुपये इसकी वैल्यू है। 2014 में कॉइन आया था, निकल ब्रास में, छः ग्राम वेट में। तो दोस्तों इसकी भी कोई ख़ास वैल्यू नहीं है, पाँच रुपये से दस रुपये है। ठीक है दोस्तों, पचास कॉइन मैंने आपके लिए एक ही वीडियो में कंप्लीट कर चुका हूँ। अब आगे चौदह कॉइन और बचे हैं, वो भी कंप्लीट कर रहा हूँ, आप देखिए। ये देखिए दोस्तों, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद जी के कॉइन आए थे, जो ये चार मिनट में ढलाई हुई थी ये। तो चारों ही मिनट सामान्य मिनट है दोस्तों। इसकी भी वैल्यू चल रही है पाँच रुपये से दस रुपये के बीच में। ये कॉइन दो हज़ार चार में, चौदह में आए थे, निकल ब्रास में, छः ग्राम वेट में है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, सेम वैल्यू है, आपके पास रखें तो आप चलाइए, आगे भी कोई वैल्यू नहीं बढ़ेगी इनको इनकी। नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये नेक्स्ट कॉइन है। आपने 2014 में ये कॉइन बहुत सारे देखे होंगे, तो इस कॉइन में थोड़ा ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, इसमें मैं ख़ास चीज़ बताने वाला हूँ। ये चार मिनट में ढलाई हुई थी, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। इसमें बॉम्बे और नोएडा मिंट के सामान्य मिंट के हैं दोनों कॉइन, पाँच से दस रुपये वैल्यू चल रही है दोस्तों। जो कैलकाटा मिंट मार्क है, ये देखिए आपको शिप के नीचे एक डॉट दिख रहा है ना, इधर कोई डॉट नहीं होगा दोस्तों, उसकी वैल्यू चल रही है छः सौ रुपये। और जिसमें एच स्टार मार्क होगा, ये डॉट की जगह स्टार मार्क, उसकी वैल्यू चल रही है तीन सौ रुपये। ठीक है दोस्तों, ठीक से आपने समझ लिया होगा। ये थोड़ा बहुत ज़्यादा रेयर कैटेगरी में ही है ये कॉइन, आगे इसकी वैल्यू बहुत जल्दी ही बढ़ने वाली है। ठीक है, आपको बेचना हो तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं इसके लिए। नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं दोस्तों, 2014 का ही एक और कॉइन है। ये देखिए दोस्तों, ये नेक्स्ट कॉइन है जवाहरलाल नेहरू जी का, पाँच रुपये का। ये दो हज़ार चार चार चौदह में ही आए थे, चार मिनट की तरफ से आए थे दोस्तों। चारों ही मिनट इसमें सामान्य मिनट है, जिसकी वैल्यू चल रही है पाँच रुपये से दस रुपये के बीच में। निकल ब्रास में ही आए थे दोस्तों ये भी, छः ग्राम वेट में। तो अब नेक्स्ट कॉइन की बात करता हूँ, 2014 के कौन सा है वो। ये देखिए दोस्तों, 2014 में ही आए थे, मैडम बेगम अख्तर की तरफ से जारी हुए थे ये सिक्के। तो इसमें ही थोड़ा रेयर कैटेगरी में भी एक कॉइन, तो आप ठीक से समझ लीजिए मैं क्या बोल रहा हूँ। बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा चारों मिनट में बने थे। छः ग्राम वेट में है, निकल ब्रास में आया था ये कॉइन। जो नॉर्मल कैटेगरी में है बॉम्बे और कलकत्ता का है, जिनकी पाँच से दस वैल्यू चल रही है। जो रेयर कैटेगरी में है हैदराबाद और नोएडा। ठीक है दोस्तों, इसमें दोनों की वैल्यू चल रही है दो सौ से पाँच सौ रुपये के बीच में। ये आप देख रहे हो, ये यहाँ पे जो निशान है दो हज़ार चौदह के नीचे, इसमें आपके में एक में स्टार होना चाहिए और एक में बिंदु होनी चाहिए, डॉट। ठीक है, स्टार और डॉट होगा तब उसकी वैल्यू होगी। ठीक से देखो, मैं क्लोज करके दिखा रहा हूँ आपको, उसकी वैल्यू होगी दो सौ से पाँच सौ रुपये के बीच में। ठीक है दोस्तों, ध्यान देना आप, अगली बार आप कॉइन लोगे तो चेक करके लेना देना करना, आपके हाथ में आते हैं पता भी नहीं लगता आपको। नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं अब। ये देखिए दोस्तों, नेक्स्ट कॉइन गोल्डन जुबली के ऊपर है। तो इसमें चार मिनट में आए थे बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद और नोएडा। ठीक है दोस्तों, ये भी निकल ब्रास में ही है, दो हज़ार चौदह में कॉइन आया है। ये लोगों के पास है, रखे हुए हैं, मेरे को पिक शेयर करते हैं, तो आप आज इसकी वैल्यू भी जान लो क्या चल रही है। तो दोस्तों ये आपका इसमें बॉम्बे, कलकत्ता कलकत्ता और हैदराबाद, इन तीनों ही मिनट में इसकी वैल्यू है इस टाइम डेढ़ सौ रुपये तक। ठीक है दोस्तों, सौ से डेढ़ सौ के बीच में। और जो नोएडा मिंट है इसमें ये ज़्यादा स्केयर और रेयर कैटेगरी में ही पहुंच गई है ये मिंट, तो इसकी वैल्यू चल रही है तीन सौ रुपये से पाँच सौ के बीच में। यूएनसी कंडीशन में कॉइन है तो पाँच सौ रुपये दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं हम, दो हज़ार पंद्रह में कौन सा आया था देख लीजिए आप। ये देखिए दोस्तों, नेक्स्ट कॉइन है अपना फिफ्टी सिक्स नंबर पे जमशेद जी टाटा का। तो इसमें भी दोस्तों ठीक से सुनना आप, दो हज़ार पंद्रह में ये भी चार मिनट में ढलाई हुई थी, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। इसमें जो रेयर कैटेगरी में है वो है हैदराबाद और नोएडा का, दोनों की सेम वैल्यू है तीन सौ से पाँच सौ के बीच में। ठीक है दोस्तों, ठीक से समझ लीजिए आप, नोएडा और हैदराबाद की दोनों की वैल्यू स्केयर कैटेगरी में पाँच सौ रुपये चल रही है इस टाइम। बाकी जो दो मिनट है इसमें वो सामान्य मिनट है, पंद्रह से तीस रुपये। नेक्स्ट वन की बात करते हैं आप। ये देखिए दोस्तों, रानी गई दिल्लऊ के कॉइन है ये, तो ये रेयर कैटेगरी में आते हैं। कैलकाटा मिंट में ही इनकी ढलाई हुई थी सिर्फ एक मिनट में, तो इसकी वैल्यू चल रही है पाँच सौ रुपये से हज़ार रुपये के बीच में। हाँ दोस्तों, ये रेयर कैटेगरी में आते हैं तो इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ेगी, काफ़ी ज़्यादा तक बढ़ेगी, तो आप ये संभाल के रखिए ये कॉइन। आगे दो तीन साल में इसकी वैल्यू कम से कम कम से कम दोस्तों पैंतीस सौ हो जाएगी, तो आप संभाल के रखिए, आपके पास है तो।
ये था हमारा 57 नंबर पे कॉइन। अब 56 नंबर, 58 नंबर पे कौन सा है वो देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये 58 नंबर पे कॉइन है अपना, गोल्डन जुबली के ऊपर पे 2015 में आए थे। तो दोस्तों इसमें 2015 में मैं आपको बताना चाहूँगा दो स्ट्राइक में कॉइन आए हैं, एक फर्स्ट स्ट्राइक और एक सेकंड स्ट्राइक। इसमें दोनों ज़मीन आसमान का फ़र्क है दोनों स्ट्राइक में। तो एक मैं आपको, मेरे पास ये एक कलेक्शन में मेरे पास कॉइन है यही वाला, तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, ये फर्स्ट स्ट्राइक में कॉइन है, इसकी वैल्यू चल रही है इस टाइम हज़ार रुपये से पंद्रह सौ के बीच में, और जो इसमें सेकंड स्ट्राइक है वो पाँच रुपये से दस रुपये। तो दोस्तों आप कैसे पहचानोगे फर्स्ट स्ट्राइक कौन सा है? मैं आपको एक बढ़िया तरीका बता रहा हूँ। आपका कॉइन को आप ऐसे ऐसे करोगे दोस्तों, घुमाओगे इस तरह, ये देखिए इस तरह, तो वो शाइन करता है दोस्तों, एकदम शीशे की तरह शाइन करेगा। उससे आप पता लगा सकते हो ये आपके पास फर्स्ट स्ट्राइक का कॉइन है। एक ही मिनट में आए थे बॉम्बे मिंट में 2015 में। तो दोस्तों आपके पास है तो आप मेरे को पिक शेयर कर दीजिए, मैं आपको उसमें भी बता दूंगा ये आपका कौन सी फर्स्ट स्ट्राइक है या सेकेंड स्ट्राइक है, सब बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, अब मैं बढ़ता हूँ अपने आगे 2016 के कॉइन कौन सा आया था। आप देखिए 59 नंबर पे, ये देखिए दोस्तों नेक्स्ट कॉइन है अपना बीजू पटनायक जी का, जो दो मिनट में जारी हुए थे, कैलकाटा और हैदराबाद। ठीक है दोस्तों, 2016 में आए थे, कैलकाटा और हैदराबाद मिंट में जारी हुए थे। दोनों स्केयर कैटेगरी में आते हैं। आगे इनकी वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है और अभी की मार्केट वैल्यू इसकी चल रही है सौ रुपये से तीन सौ रुपये के बीच में। ठीक है दोस्तों, अब हम चलते हैं अपना साठ नंबर पे कौन सा कॉइन है, देख लीजिए आप एक बार। ये देखिए दोस्तों, ये नेक्स्ट कॉइन है पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का, जो 2016 में ही आया था। तो ये रेयर कैटेगरी में है दोस्तों ये कॉइन। इसकी वैल्यू चल रही है इस टाइम तीन सौ रुपये से पाँच सौ रुपये के बीच में। कैलकाटा मिंट में ही आया था, बस एक ही मिनट में ढलाई हुई थी इसकी। तो आपके पास है तो आप ध्यान से देखिएगा, आपके पास हो तो मुझे पिक्चर शेयर करिए इसकी। तो आप बेचने में इंटरेस्टेड हो तो मैं ख़रीद लूँगा आपसे। तो हम नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं, सिक्सटी वन नंबर पे कौन सा है। ये देखिए दोस्तों, ये नेक्स्ट कॉइन है, इलाहाबाद हाई कोर्ट की तरफ से जारी हुए थे। ये तीन मिनट में जारी हुए थे 2016 में, बॉम्बे, हैदराबाद, नोएडा। ठीक है दोस्तों, इसमें जो नोएडा मिंट है वो ख़ास मिंट है, तो उसकी वैल्यू चल रही है इस टाइम पचास रुपये से सौ रुपये के बीच में। आपके पास है ये नोएडा मिंट में तो आप इसको संभाल के रखिए, आगे इसकी वैल्यू और ज़्यादा बढ़ेगी। अभी तो पचास रुपये से सौ रुपये के बीच में चल रही है, बाकी दो मिनट की सामान्य मिंट है जिसकी वैल्यू चल रही है पाँच रुपये से दस रुपये के बीच में। ठीक है दोस्तों, जितने भी स्मारक सिक्के हैं मैं आपके लिए एक ही वीडियो में कंप्लीट कर रहा हूँ, तो आप चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दो आप। आपके लिए बहुत मेहनत से वीडियो बनाता हूँ मैं।
तो दोस्तों थोड़ा सपोर्ट करो। अब मैं आपसे नेक्स्ट कॉइन की बात कर रहा हूँ, देखिए। तो नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं दोस्तों। तो ये मैसूर यूनिवर्सिटी का है। तो दोस्तों मैं बात करने से पहले इसकी तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि दोस्तों देखिए, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ मिंट के ऊपर, तो ये तीन चार मिंट जो होती है उनमें एक ही मिंट होती है जो रेयर होती है। बाकी दोस्तों देखो, गांधी जी का भी एक मिनट का है, मैं आपको बता रहा हूँ, एक पाँच हज़ार का है, दूसरा मिनट का है तो वो पाँच ही रुपये का है। तो दोस्तों जब मिंट होती है, मिंट के हिसाब से वैल्यू होती है। तो आप मेरे से आर्गूमेंट करते हैं कि इसकी वैल्यू क्यों नहीं है सर, ये भी तो वही है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, मिंट जो होती है, मिंट एक ढलाई होती है। जैसे नोएडा मिंट में कम सिक्के बने हैं तो दोस्तों उन्हीं की वैल्यू होगी जो कम सिक्के बने हैं। बाकी तो लोगों के पास करोड़ की तादाद में छपे हुए हैं अलग अलग मिंट से, उसकी कोई वैल्यू नहीं होगी। तो आप मेरे से आर्गूमेंट ना कीजिए, जो मैं आपको समझा रहा हूँ आप समझ लीजिए। कुछ लोग होते हैं जो मेरे से करते हैं, कुछ लोग होते हैं बहुत समझदार, वो समझ जाते हैं मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। जैसे आप मेरे को इमेज सेंड करते हैं, ये भी तो सर वही मिंट का है, तो ऐसे नहीं होता। मिंट मिंट से ही होती है। अब वो कॉइन आपको चित्र दिख रहा है मगर वो उसकी वैल्यू नहीं है कुछ भी। एक सिक्का ऐसा भी है दो रुपये में, मैं आगे आपको दिखाऊंगा, कॉम्बिनेटिव कॉइन है जो चालीस हज़ार रुपये का, चालीस हज़ार का भी है और दो रुपये का भी है वो। बस मिंट की बात है, उसमें स्टार मिंट नहीं है तो उसकी वैल्यू नहीं है, उसमें स्टार मिंट आ गई तो वो चालीस हज़ार रुपये का भी कॉइन है। ठीक है दोस्तों, अब मैं आपको समझाता हूँ, आप मिंट पे ज़रूर ध्यान दीजिएगा। जब मैं मिंट और सन बोल रहा हूँ तो उसको आप ठीक से सुनिएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। वो कॉइन आपके पास है तो वो वैल्यूबल कॉइन है। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट कॉइन मैं बता रहा था आपको मैसूर का, देखिए ये देखिए दोस्तों, ये मैसूर का कॉइन है, मैसूर यूनिवर्सिटी के ऊपर आए थे। ये दो स्ट्राइक में आए हैं। इसकी एक फर्स्ट स्ट्राइक है जिसकी वैल्यू चल रही है इस टाइम दस दो वो हज़ार रुपये से दो हज़ार रुपये के बीच में फर्स्ट स्ट्राइक की वैल्यू। और ये दो मिनट में आए थे दोनों ही फर्स्ट स्ट्राइक के, बॉम्बे और हैदराबाद सेम वैल्यू है। एक कॉइन मेरे पास भी है, पीछे आप देख रहे होगे, ये मेरे पास भी रखा हुआ है एक कॉइन। इसकी वैल्यू जो चल रही है मैंने आपको बता दी है, इसके आगे वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। और दोस्तों इसमें भी फर्स्ट स्ट्राइक को पहचानने का एक ही है मोटिव है, वो जो शाइन मारता है। ठीक है दोस्तों, शाइन मारेगा तो समझ जाना फर्स्ट स्ट्राइक है, बाकी नॉर्मल दिखेंगे आपको। और इसकी सेकंड स्ट्राइक आई थी वो पाँच रुपये से दस रुपये के बीच में ही उसकी वैल्यू है। तो ठीक से आप समझ लीजिए, फर्स्ट स्ट्राइक है तो वैल्यूबल वाला आपका कॉइन है। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट कॉइन की बात करते हैं अपना कौन सा है। देखिए दोस्तों, 2017 का एम जी रामाचंद्र जी का डॉक्टर का कॉइन है ये। तो ये रेयर कैटेगरी में आता है। इसकी वैल्यू चल रही है इस टाइम तीन सौ रुपये से पाँच सौ रुपये के बीच में। 2017 में बॉम्बे मिंट की तरफ से ढलाई हुई थी इसकी, एक ही मिनट में आया था ये। अब 2018 का लास्ट कॉइन है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप इसकी भी वैल्यू जान लो क्या चल रही है इस टाइम।
देखिए दोस्तों 2018 में ये कॉइन आया था 125वीं एनिवर्सरी पे प्रसन्ना चंद जी का। तो इसकी वैल्यू चल रही है इस टाइम दोस्तों ढाई सौ रुपये से आठ सौ रुपये के बीच में। इसकी भी वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है आगे। आपके पास है तो बेचने की जल्दबाजी ना करना, आप इसको रखिए। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हमने ये पूरे चौंसठ कॉइन कंप्लीट कर लिए हैं एक ही वीडियो में। ठीक है दोस्तों, चौंसठ कंप्लीट कर लिए हैं हमने स्मारक सिक्के। अब मैं दोस्तों आपको एक बात और कहना चाहूँगा, आप मेरे को व्हाट्सएप पे इमेज सेंड करते हो तो इमेज में दोस्तों मैं सन के नीचे है ना मिंट मार्क मुझे शो ही नहीं होती। ये तो आप ही वीडियो देख के बता सकते हो मिंट मार्क क्या है वहाँ पे, वो आप ही बताओगे मिंट मार्क कौन सी है, क्योंकि मुझे दिखेगी नहीं। आप पिक भेजते हो, मुझसे पूछते हो, तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप वीडियो में देखिए, वीडियो में आपको ज़्यादा समझ आएगा, अच्छे से आप देख पाओगे। आपके तो हाथ में होगा उस टाइम वो कॉइन, आप देख सकते हो नीचे मिंट मार्क कौन सा है। ठीक है, स्टार, डायमंड और कैलकाटा और Noida mint mark. Noida mint में डॉट होता है, कैलकाटा में कोई मिंट मार्क नहीं होता, और इस बॉम्बे में वो डायमंड मिंट मार्क होता है, हैदराबाद में स्टार मिंट मार्क होता है। ठीक है दोस्तों, इससे आपको पता लगेगा आपके सिक्के की कितनी वैल्यू चल रही है, जो मैंने बताई है अभी। तो अब मेरी वीडियो आपने लास्ट तक देखी उसके लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना दोस्तों, लाइक शेयर ज़रूर करना, और बस थैंक यू दोस्तों। अब मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay bye, take care.